हेलो, इस वीडियो में हम True और False फंक्शन के बारे में जानेंगे। हम इसके ज़रिए ये जानेंगे कि रिज़ल्ट में हम True और False को कैसे शो करवा सकते हैं, इसके बारे में इस वीडियो में जानेंगे। तो सबसे पहले ये हमारे पास यहाँ पे डेटा दिया गया है, जिसमें यहाँ पे सीरियल नंबर है, रो नंबर है, नेम है, परसेंटेज है और यहाँ पे हमने क्या करना है, True और False यहाँ पे हमने शो करवाने हैं। तो यहाँ पे ये परसेंटेज दी गई है। तो पहले तो True और False को हम इफ़ कंडीशन के ज़रिए निकालेंगे, फिर यहाँ पे हम ऑपरेटर यूज़ करके यहाँ पे True और False निकालेंगे। तो पहले हम यहाँ पे इफ़ कंडीशन के ज़रिए True और False ये निकालेंगे। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इक्वल टू ये लिखेंगे। लिखने के बाद यहाँ पे इफ़ फार्मूला यूज़ करेंगे, ये इफ़ लिखा। इसके बाद यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे लॉजिकल टेस्ट आ जाएगा। ये देखो सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है लॉजिकल टेस्ट। तो लॉजिकल टेस्ट में हमारे पास True और False वैल्यू यहाँ पे निकल के आती है। तो लॉजिकल टेस्ट लगाएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये 92 इस सेल पे क्लिक किया। इस सेल पे क्लिक करने के बाद ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा D3। ये देखो डी कॉलम और 3 ये रो है, D3 आ गया। D3 आने के बाद यहाँ पे हम यहाँ पे कंडीशन लगाएंगे कि D3 is greater than equal to 90। ये यहाँ पे हम कंडीशन लगाएंगे जिसके नंबर 90 से ऊपर और 90 के बराबर है वो यहाँ पे हमें True शो करवाए। तो यहाँ पे हम कंडीशन लगाएंगे D3 is greater than, इसके बाद इक्वल टू ये लिखा 90 लिखा, ये हमने यहाँ पे कंडीशन लगाई। तो इसके बाद यहाँ पे कोमा लगा हुआ है लॉजिकल टेस्ट के बाद, तो ये हम यहाँ पे कोमा लगाएंगे। कोमा लगाया। कोमा लगाने के बाद यहाँ पे दिया गया है वैल्यू इफ True. अगर ये वैल्यू सही है, ये जो हमने कंडीशन लगाई ये सही है, तो यहाँ पे हम True लिखेंगे। तो True एक टेक्स्ट है, तो टेक्स्ट को हमेशा डबल कोट्स में लिखा जाता है। तो यहाँ पे डबल कोट यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे True। True लिखा। लिखने के बाद डबल कोट को यहाँ पे बंद करेंगे, बंद किया। बंद करने के बाद यहाँ पे कोमा है, फिर हम यहाँ पे कोमा लगाएंगे, ये कोमा लगाया। कोमा लगाने के बाद सेकंड जो है यहाँ पे वैल्यू इफ False, अगर ये वैल्यू सही नहीं होती है True वाली, तो अगले में हम क्या लिखें, वैल्यू इफ False. तो यहाँ पे हम False ही लिखेंगे। तो False को भी हम यहाँ पे डबल कोट में लिखेंगे। यहाँ पे डबल कोट स्टार्ट किया और इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे False। False लिखा। लिखने के बाद डबल कोट को बंद करेंगे, डबल कोट बंद किया।
बंद करने के बाद ये ब्रैकेट ओपन है, इसको हम यहाँ पे बंद करेंगे। ये ब्रैकेट बंद की, एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे ट्रू आ गया, क्योंकि हमने लॉजिकल टेस्ट में लिखा था कि D three is greater than equal to ninety की जो 90 और 90 से ऊपर यहाँ पे परसेंटेज है उसके लिए यहाँ पे True आए, और जो 90 से कम परसेंटेज है यहाँ पे उसके लिए False आए। तो यहाँ पे अगली वैल्यू के लिए हम देखेंगे कि इसमें क्या रिजल्ट शो कर रहा है। तो इसको चेक करने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे इसको ड्रैग करेंगे। ये देखो यहाँ तक ड्रैग किया। ड्रैग करने के बाद ये देखो जो वैल्यू यहाँ पे 90 है या 90 से ऊपर है वो यहाँ पे True शो कर रही है। जो 90 से कम यहाँ पे परसेंटेज है तो ये देखो 71 है, ये 90 से कम है, False आ गया। 72 यहाँ पे False आ गया। यहाँ पे फिर ये 90 या 90 से ऊपर है, ये 91 है तो यहाँ पे True आ गया। तो इस तरह से if function के जरिए यहाँ पे हम True False निकाल सकते हैं। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो True यहाँ पे लिखा हुआ है वहाँ पे ये अलग कलर में शो हो, तो इसको अलग कलर में शो करवाने के लिए हम यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग लगाएंगे। तो इसको लगाने के लिए यहाँ पे हम इसको सेलेक्ट करेंगे। ये सेलेक्ट किया सारा। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग यहाँ पे जाएंगे और इसके बाद हाईलाइट सेल रूल्स यहाँ पे जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे टेक्स्ट that contains यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे True. ये True लिखा। True लिखने के बाद True के लिए कौन सा कलर हम देना चाहते हैं तो यहाँ पे हम कलर सेलेक्ट करेंगे। सपोज करो हम इसको ग्रीन कलर में लाना चाहते हैं, ये ग्रीन ग्रीन में शो करवाना चाहते हैं। यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो ओके पे क्लिक किया तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो जहाँ पे True लिखा हुआ है वो ग्रीन कलर में यहाँ पे हमें बता रहा है। इसके बाद अगला है False. इसके लिए हमने अलग कलर यहाँ पे देना है, तो इसको करने के लिए हम फिर इसको सेलेक्ट करेंगे। ये सेलेक्ट किया। इसके बाद फिर यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग यहाँ पे जाएंगे, हाईलाइट सेल रूल्स यहाँ पे जाएंगे। इसके बाद टेक्स्ट that contains यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे False. False लिखने के बाद ये False जो है किस कलर में आना चाहिए, यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे और इसको हम यहाँ पे येलो कलर में देना चाहते हैं तो यहाँ पे येलो पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखो ये True जो है ग्रीन में आ जाएगा और ये जो False लिखा हुआ है ये हमें येलो कलर में दिखाई देगा। इसके बाद अब हम यहाँ पे बिना if formula के यहाँ पे True और False निकालेंगे तो उसके लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा।
लिखने के बाद यहाँ पे वैल्यू लिखेंगे 201 ये लिखी। इसके बाद यहाँ पे ऑपरेटर यूज़ किया इज़ ग्रेटर देन, इसके बाद 205 ये 5 लिखा। तो ये हमने यहाँ पे लिखा 201 is greater than 205। जब हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे तो ये यहाँ पे हमें False शो करेगा। ये देखो एंटर प्रेस किया तो ये यहाँ पे False आ गया। तो इस तरह से हम यहाँ पे False और True का निकाल सकते हैं। इसके बाद सेकंड यहाँ पे करेंगे, जैसे यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद 205, ये 205 लिखा, is greater than, greater than करने के बाद यहाँ पे 201 ये 1 किया, और जब हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे True आ जाएगा। ये देखो एंटर प्रेस किया तो ये यहाँ पे True आ गया। इसी तरह अगले को करेंगे, यहाँ पे इक्वल टू यूज़ किया, यूज़ करने के बाद इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे 12 माइनस यहाँ पे 4 किया, ये 4 किया, 4 करने के बाद इज़ ग्रेटर देन, यहाँ पे इज़ ग्रेटर देन ये ऑपरेटर लिखा, इसके बाद 5, ये 5 लिखा। 5 लिखने के बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे True आ जाएगा। ये देखो एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे True आ गया। इसके बाद अगला करेंगे, जैसे यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद 12 माइनस 4, इसके बाद इज़ ग्रेटर देन यहाँ पे 9 किया। तो जब हम ये करेंगे तो 12 माइनस 4 is greater than 9 ये लिखा। जब एंटर प्रेस करेंगे तो False यहाँ पे रिजल्ट में आ जाएगा। ये देखो एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे ये False में आ गया। इसी तरह से अगर हम यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे, ये इक्वल टू ये लिखा, इसके बाद 8 मल्टीप्लाई ये मल्टीप्लाई लिखा, लिखने के बाद 2 ये किया, इज़ ग्रेटर देन, इसके बाद 10 किया, ये 10 लिखा। तो यहाँ पे जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे True लिखा हुआ आ जाएगा। ये देखो एंटर प्रेस किया तो एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे True आ जाएगा। इसके बाद एक और एग्जांपल यहाँ पे करेंगे, जैसे यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद 8 मल्टीप्लाई यहाँ पे मल्टीप्लाई 2 और इसको ग्रेटर देन 19 किया, ये 19 लिखा। जब एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे False आ जाएगा। ये देखो एंटर प्रेस किया तो ये रिजल्ट में False आ जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे हम ऑपरेटर यूज़ करके True और False को निकाल सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने True और False function के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।